Hello everyone, welcome back to Coachify. आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक छोटी सी अपडेट। इस अपडेट में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ मैथ्स की मैराथन का जो सेशन मैंने चैनल पे अपलोड किया था वो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने उसे देखा है और वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल सेशन है। जिन भी लोगों को मैथ्स में प्रॉब्लम जाती है और मैथ्स वो बेसिक से पढ़ना चाहते हैं, प्लस वो अपने मैथ्स को एक अच्छा बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए ये एक बेस्ट सेशन है। जिन भी लोगों को गवर्नमेंट की प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई करनी है या फिर जिन लोगों का जो टेक्निकल एग्जाम्स होती है उसमें नॉन टेक्निकल पोर्शन में मैथ्स आता है एंड उनको मैथ्स में दिक्कत जाती है, तो ये इकलौता सेशन ऐसा है, वो फाइव आवर्स का सेशन है लेकिन आपका कंप्लीट मैथ्स वो अच्छे से कवर अप करवाता है। तो काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स ने उसे देखा है और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया है। जिन भी लोगों ने नहीं देखा होगा वो प्लीज़ जाकर देखें, क्योंकि अगर आपको अपनी मैथ्स को अच्छा बनाना होगा, आपको ये पता करना होगा कि कौन से, कहाँ पर क्या फॉर्मूला यूज़ करना है, कहाँ पे कौन सी शॉर्ट ट्रिक यूज़ करनी है और किस तरह आपको आपका मैथ्स को थोड़ा सा बेटर बनाना है, तो आपको ये सेशन जाकर देखना होगा। इस मैथ्स में इंक्लूडिंग Topics है classification of number and divisibility rules. तो आप इससे सोच सकते हो कि कितना बेसिक से मैंने ये सेशन को पढ़ाया है। मैंने डिविजिबिलिटी रूल तक एक्सप्लेन किया हुआ है, then Number Series and उसके पैटर्न्स, then Simplification में BODMAS Rule को किस तरह अप्लाई करना है उसी के बेसिस पे कुछ सम्स को आपके साथ डिस्कस किए, then square root and cube root method को ट्रिक से किस तरह फाइंड आउट करना, जो लोग याद नहीं कर पाते वो लोग किस तरह उसे ट्रिक से फाइंड आउट कर सकते हैं, ये मैंने उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। Then LCM HCF को किस तरह फाइंड आउट करना, फ्रैक्शन मेथड भी बताया हुआ है कि फ्रैक्शन में अगर LCM HCF पूछा जाता है तो किस तरह पता करना है, वो भी मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन किया और नॉर्मल मेथड भी मैंने एक्सप्लेन किए। After that Ages, number system, Boats and Stream, percentage, average, Probability, Permutation and Combination, Ratio and Proportion, Time and Work, Train, Time Distance Speed, Partnership, Profit and Loss, Compound Interest and Simple Interest, Inequality and Quadratic Equation, Mixture and Alligation and Mensuration. ये जितने भी हम मैंने Topics के नाम आपके साथ डिस्कस किए, इनमें जो भी शॉर्ट Tricks हम यूज़ कर सकते हैं या फिर जो भी फॉर्मूलेज यूज़ यूज़ कर सकते हैं और किस टाइप के प्रॉब्लम होते हैं, कैसे उस टॉपिक को तुमको बेसिक से समझना है, Boats and Stream में क्या-क्या फॉर्मूलेज होते हैं, क्या-क्या डेफिनेशंस होती है, वो सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की है इस 22 Topics में। और ये मैथ्स के मेजर Topics हैं, इसी में से पेपर पूछा जाता है। अगर आप चाहते हो कि आपको आपका मैथ्स जो है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना है, बहुत ही ज़्यादा जो वीक लोग हैं उन लोगों ने तो ये सेशन देखना ही चाहिए, उनके लिए हाईली रिकमेंडेड है ये सेशन।
ज़रूर जाकर देखो, एक बार सेशन देखो, आपको काफ़ी ज़्यादा ऐसा लगेगा कि नहीं, हमारा काफ़ी ज़्यादा हमने बहुत सारी चीज़ें नई नई सीखी है एंड हम अब कुछ मैथ सॉल्व कर सकते हैं, या आपको डेफिनेटली ये वाला फीलिंग आएगा। तो ये है वो सेशन में सारा इंडेक्स जो टॉपिक्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए। तो आज इसके बेसिस पे मैं जिन भी लोगों ने देखा होगा उन लोगों ने काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट की कि मैम इसका E-Book जो है वो हमें दीजिए। उसी को ध्यान में रखते हुए ये सेशन मैंने already before one year channel पे डाला हुआ है और इसका काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने मुझे ऐसा बोला कि मैम हमें E-Book चाहिए, हमें प्रैक्टिस करने के लिए E-Book चाहिए। तो इसका E-Book मैंने कम्प्लीटली बना दिया है एंड एप्लीकेशन पे मैंने उसे डाल दिया है। एप्लीकेशन मतलब कि आपको कोचिफाई सर्च करना होगा, प्ले स्टोर में जाके आपको कोचिफाई सर्च करना है एंड वहाँ पे आपको कोचिफाई सबसे पहले दिख जाएगा, वो आपको इंस्टॉल करना होगा। इसके अलावा आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स की जो लिंक है उससे भी डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको उसमें कुछ बेसिक डिटेल्स डाल के उसे रजिस्टर करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका जो है वो एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको स्टडी मटेरियल का टैब दिखेगा सबसे कॉर्नर में, उस टैब पे आपको क्लिक करना होगा। आप स्टडी मटेरियल की टैब ओपन करते हो तो आपको तीन ऑप्शंस नजर आएंगे, एक होगा बुक्स, एक होगा नोट्स एंड एक होगा ई बुक्स। ठीक है, अब आपको मैं बताना चाहती हूँ, नोट्स वाले सेक्शन में आप लोगों को सारा फ्री का पीडीएफ जितना भी मैंने डाला है वो सारा मिल जाएगा। ठीक है, जो कि आपको इंग्लिश का भी मिलेगा, इंग्लिश के रूल्स का, रीजनिंग का, आरएसबी की जो एग्जाम्स आने वाली है उसके लिए भी डाला हुआ है। जो भी फ्री का कंटेंट है आपको नोट्स वाले सेक्शन में मिल जाएगा। और जो भी पेड, जैसे कि ये जो E-Book है मैथ्स की, ये पेड E-Book आप लोगों के लिए प्रोवाइड की जा रही है। तो इस E-Book में आपको जाना है तो सबसे ऊपर आपको मैथ्स की मैराथन दिखेगा। ठीक है, एंड इसके अलावा जो नीचे है वो आरएसएबी की एग्ज़ाम के लिए डाले हुए ई बुक्स है एंड काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने उसे परचेस किया है एंड उसको काफ़ उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा उसका बेनिफिट भी हो रहा है। तो उसी तरह मैथ्स की मैराथन आपको टॉप पे दिखेगा, ये पीडीएफ को आपको वहाँ पे आप व्यू पीडीएफ करोगे, वहाँ पे आपको परचेस करना होगा। ठीक है, ये पीडीएफ जो है, ये मैथ्स की मैराथन का जो पीडीएफ है, इसमें आप सोच सकते हो कि 22 टॉपिक्स है, बहुत सारे Formulas है, बहुत सारी Tricks है, मेथड्स है, सारी चीज़ें आपको ये एक ही क्लास में, एक ही पीडीएफ में, एक ही E-Book में नज़र आएगी। एंड ये जो E-Book होगा आपका सिर्फ और सिर्फ थर्टी रुपीज़ का है, जो कि आपको परचेस करना होगा। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ थर्टी रुपीज़ में आप सोच सकते हो कि आपको ट्वेंटी टू टॉपिक्स मिल रहे हैं एंड उस ट्वेंटी टू टॉपिक्स में आपको सारी की सारी Tricks, Formulas जो कि इम्पॉर्टेंट होते हैं और जिनके बेसिस पे आपकी काफ़ी सारी एग्जाम्स निकल सकती है।
और आपका मैथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है। तो आपको अगर ये E-Book परचेस करनी है तो आपको मैंने बता दिया किस तरह आपको सिक्वेंस फॉलो करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, रजिस्टर करना है। स्टडी मटेरियल में जाने के बाद E-Book सेक्शन पे आपको सबसे पहले दिख जाएगा, वहाँ पे जाके आपको एक छोटी सी अमाउंट पे इसे परचेस करना होगा जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा मैथ्स का पोर्शन कवर अप करवा देगी। तो आपको ये E-Book को परचेस करना है। अब आप E-Book को कब परचेस करें? फर्स्ट ऑफ ऑल आप सेशन को जाकर देखिए। अगर आपको लगता है कि वो सेशन हमारे लिए बेनिफिशियल है, हमको उससे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सीखने को मिली और आप चाहते हो कि वो सारी चीज़ें आप ये E-Book लेके आप क्या कर सकते हो ना कि आपका एग्ज़ाम है दो दिन पहले अगर आप ये E-Book को सिर्फ रीड कर लेते हो तो आपका एग्ज़ाम के पहले का कंप्लीट रिविजन हो जाएगा। ये इस तरह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और आपके मोबाइल में रहोगी तो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट होगा। आप उसको कहीं पे भी बैठ के कोई भी समय पे उसको आप रिविजन कर सकते हो। तो एग्ज़ाम के पहले की अगर आप रिविजन चाहते हो तो आपको ये E-Book अगर आप परचेस करते हो तो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो इसलिए मैं आपको ये हाईली रिकमेंड कर रही हूँ कि पहले आप सेशन देखिए एंड जिन लोगों ने देख लिया है वो लोग ये परचेस कीजिए एंड अकॉर्डिंगली प्रैक्टिस कीजिए। तो ये था आज का हमारा छोटा सा अपडेट। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर जाके परचेस कीजिए। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये चीज़ पता चले और वो भी परचेस के लिए एंड उनको भी हेल्प हो। ठीक है, so guys thanks for watching and have a nice day.